हेलो गाइस, कैसे आप सब? और आज इस वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। iPhone 11 भी भाई परचेस कर लिया गया है आप ही लोगों के लिए, तो OLX से ये भी परचेस कर लिया मैंने और इसको लिए हुए करीब डेढ़ दिन हो गया मेरे पास, छुपा के रखा था, आप लोगों को दिखाना था मुझे कि कैसा है ये फ़ोन। तो बेसिकली यार ये जो है iPhone 11 ये मैंने परचेस करा है करीब 38,000 का OLX से। और जो बहुत ही एक बढ़िया बात क्या हुई कि जो बंदा था वो बिल्कुल मेरे घर के पास ही रहता है, नियर बाय वाले एरिया के अंदर, करीब 2-3 किलोमीटर दूर। तो उस बंदे का क्या सीन था कि भाई उसको लेना था iPhone 12 प्रो मैक्स और उसने भाई iPhone 11 मेरे को बोला भाई आप देख लो। उसने वैसे डाला था प्राइस 42, बट मैंने उसे 38 दिए हैं, सच बता रहा हूँ, बट टाइटल में थोड़ा 35 लिख दिया ऐसे क्लिक बेट मारने के लिए, तो उसके लिए माफ़ कर देना। बट एक्चुअलिटी के अंदर ये 38 का पड़ा है मुझे और ये करीब 10 महीने पुराना फोन है। दो चार हल्के से माइन्यूट से स्क्रैचेस हैं इसके अंदर, बट बाकी फोन जो है ऑसम कंडीशन के अंदर। उस बंदे ने कवर लगा रखा था इस फोन के ऊपर, तो वो बहुत अच्छी बात थी। एंड अब मैं आप लोगों को भाई डब्बा खोल के दिखाता हूँ। सच बताऊँ तो मैंने iPhone 11 ही एक ऐसा फोन था जो यूज़ नहीं करा, iPhone सारे यूज़ करे मैंने ज़्यादातर जो एक्स की सीरीज़ के बात किए हैं, बट iPhone 11 पता नहीं कैसे छूट गया था पिछले साल, बट इस बार अब फाइनली हाथ में आ गया, तो चलो चेक कर लेते हैं। तो सामने की तरफ में iPhone 11 की पूरी भाई मस्त सी शेप बनी हुई है, पूरा पीछे की साइड बैक साइड। और अगर हम बॉक्स खोलते हैं, वैसे सिक्सटी फोर जी वाला वर्जन है ब्लैक कलर के अंदर, तो देखते हैं। वैसे मैंने पैक करा है खुद ही। और उसके साथ नीचे की साइड में हमारे को यहाँ पे अपना फोन दिख जाता है जो कि उल्टा रखा हुआ है। तो कुछ इस तरीके का फोन है भाई। और अगर आप देखते हो तो फोन के अंदर बहुत ही ज़्यादा कम स्क्रैचेज हैं, कुछ ऐसे माइन्यूट से स्क्रैचेज जो हल्का सा यहाँ पे दिख रहा हो कुछ आपको, बस वही है। और बाकी ये फ़ोन के अंदर कुछ भी स्क्रैचेस नहीं है। और सामने की तरफ में यहाँ पे पूरा स्क्रीन प्रोटेक्टर लगा हुआ है, एक मैंने चढ़ा दिया था, तो ये उतार लेते हैं। और फ़ोन की डिस्प्ले देखो कितनी ज़्यादा बढ़िया है, हल्का सा इसमें भी हल्के फुल्के छोटे मोटे जो होते हैं ना माइन्यूट वाले स्क्रैचेस वो पड़े हैं। तो इसको ऑन कर लेते हैं फटाक से ताकि आप लोगों को दिख जाए। और फोन का एक आप लोगों को बहुत ज़्यादा क्लोजअप लुक दिखा दूंगा मैं अच्छे से, ताकि आपको पता चले कि फोन की कंडीशन कैसी है। अच्छा, सबसे बड़ी बात यह है कि इस बंदे ने ना फोन के ऊपर ना कवर चढ़ा रखा था, तो उस वजह से ना काफी ज़्यादा सही है, फोन ऑन हो गया है। अब मैं दो चार चीज़ें आप लोगों को बता दूं यार और Unboxing में जाने से पहले। तो बेसिकली अगर आप कोई भी देखो OLX या किसी भी ऐसे बंदे से फोन ले रहे हो ना iPhone, तो हमेशा चेक करना उसके अंदर की फेस आईडी चलनी चाहिए। फेस आईडी अगर नहीं चल रही तो सबसे बड़ी दिक्कत है उस फोन के अंदर कि वो फोन आप लोगों को बिल्कुल भी नहीं लेना है, क्योंकि उसकी डिस्प्ले चेंज हो रखी है, ठीक है ना। फेस आईडी का जो सेंसर है वो डिस्प्ले से मैप होता है जो एप्पल करके देता है, और अगर डिस्प्ले चेंज होती है तो फेस आईडी काम नहीं करती इनकी, अगर ये बाहर से करवाते हैं तो। अगर ऑफिशियल करवाएंगे तो फेस आईडी चलेगी। सेकंड आ जाता है आपकी बैटरी हेल्थ। तो बैटरी हेल्थ देखना कितनी है फोन के अंदर, और बैटरी हेल्थ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि उससे पता चलता है कि हाँ भाई, और अगर भाई फोन 10 महीने पुराना है, 11 महीने पुराना है, 1 साल पुराना है और बैटरी हेल्थ 100% दिखा रहा है और बंदा बोल रहा है कि फ़ोन मैंने कभी खुलवाया भी नहीं है, तो झूठ बोल रहा है, क्योंकि उस फ़ोन की बैटरी जो है चेंज हो रखी है। क्योंकि कभी भी एक साल पुराने फ़ोन की बैटरी 100% पे नहीं रहेगी, करीब वो रहेगी 94, 91 या 90 के आसपास। तो ये चीज़ ध्यान रखना। थर्डली फ़ोन के अंदर चेक करना कि फेस टाइम काम कर रहा है या नहीं कर रहा है, क्योंकि फेस टाइम अगर काम नहीं कर रहा होता तो भाई ये फ़ोन बाहर के होते हैं और वो बंदे आपको बस चिपकाने की कोशिश कर रहा है। चौथा चीज़ आपको क्या करनी है, सीरियल नंबर से चेक करना है। तो अगर आप गूगल पे सिंपल लिखोगे iPhone सीरियल नंबर चेकर, तो उसमें क्या होगा, पहली वेबसाइट खुलेगी एप्पल की, और एप्पल की वेबसाइट के अंदर क्या होता है कि आप लोगों को वो वारंटी बताते हैं फोन की कब खत्म हुई है या अंडर वारंटी है क्या है।
तो ऊपर आपको एक पूरा डेटा मिल जाता है, तो उससे पता चल जाता है कि फ़ोन सही रहा और उस बंदे ने सही यूज़ करा, कब एक्टिवेट हुआ था। और कभी भी कोई भी फ़ोन ले रहे हो भाई, कोई भी हो, iphone ही नहीं कोई भी हो, कैमरा चेक करो, कैमरा के अंदर कोई डस्ट तो नहीं है, अच्छे से चेक करो। इसलिए हमेशा फोन दिन में लेना, ठीक है ना, दिन में हर एक चीज पता चलती है फोन की, रात में मत चले जाना लेने। पूरे फोन को अच्छे से देखो कि भाई कहीं डेंट वेंट है, डेंट वेंट चलता है, हल्का फुल्का फोन गिर जाता है यार, पुराना ले रहे हो, लेकिन इंटरनली बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, जैसे स्पीकर काम करने चाहिए, ठीक है ना, स्पीकरों में अजीब सी आवाज़ नहीं आनी चाहिए, ऐसे चिरचिर पिर पिर ना कर रहा हो। ये जो इनका पोर्ट होता है ना, जो मेन पोर्ट होता है चार्जिंग वाला, वो चेक करो, अपने साथ पावर बैंक लेके जाओ, क्योंकि अगर वो भी चीज़ें खराब होती है। एयर पीस चेक करो, फोन मिला के किसी को स्क्रीन डाल के अपनी कि भाई चल रही नहीं चल रही। सारा जब ओवरऑल आपने सारी चीज़ें चेक कर ली, ये सब चीज़ें, उसी के बाद फ़ोन पे आप लोग आगे बढ़ना। नहीं तो अगर इनमें से किसी भी चीज़ पे दिक्कत है, या तो फ़ोन के पैसे कम करा दो, बहुत ही ज़्यादा कम कर दो पैसे, या तो बिल्कुल मत लेना। बाकी इस बंदे ने यार मेरे को बस अडेप्टर ही दिया है, इसके पास अडेप्टर ही था, बाकी दो चीज़ें नहीं थी, तो उस वजह से मैंने इसके वैसे पैसे कम करवाए थे, तो इसलिए अडेप्टर ही मिला इस फ़ोन के अंदर। और पूरा बॉक्स बाकी का खाली है, कुछ अंदर नहीं था। उसने बोला भाई मेरे पास है लेकिन वो सब खराब हो गया है। मैंने बोला भाई ठीक है, अडेप्टर तो एटलीस्ट मेरे को दे ही दिया उसने, ये नया का नया था, उसने ये अडेप्टर यूज़ नहीं करा इस फ़ोन के लिए, तो ये चीज़ अच्छी थी कि अडेप्टर तो मिला, <laughs> बाकी दोनों चीज़ें नहीं मिली मुझे, इस वजह से इस फ़ोन का प्राइस मैंने कम करवाया उससे। बाकी अगर मैं फ़ोन को अगर आप लोगों को क्लोजअप लुक में दिखाऊं तो एक बार इसको बहुत ही अच्छे से जांच करो इसकी, तो काफ़ी ज़्यादा मैं कह सकता हूँ बहुत ही अच्छी क्वालिटी के अंदर है फ़ोन, बट हल्के फुल्के स्क्रैचेस जो होते हैं वो मिल जाते हैं। और यार इतने टाइम इसने बंदे ने फ़ोन यूज़ करा है तो इतना तो मिलने बनते ही हैं। शायद उसने स्क्रीन गार्ड भी चढ़ा रखा था तो वो सब मैंने उतारा है खुद ही। और तो बाकी तो भाई इस फ़ोन के अंदर कोई भी ऐसी सच दिक्कत मुझे लगी नहीं है। और फ़ोन कितना ज़्यादा सही लग रहा है, देखो फिंगरप्रिंट आ गए हैं वैसे तो, तो काले रंग के अंदर ये थोड़ा सा रहता है। बट आप लोग बताओ यार, ये वाला ज़्यादा पसंद आ रहा है आपको iphone 11 या फिर मैं आईफोन टेन आर निकाल रहा हूँ तो, या फिर आईफोन टेन आर ज़्यादा अच्छा लग रहा है, मेरे को बताना कमेंट सेक्शन अंदर। ये रहे दोनों फ़ोन, कौन सा ज़्यादा बढ़िया लग रहा है? थोड़ा ये नया सा लग रहा है क्योंकि दो कैमराज हैं, बट इसका एक मिनिमल लुक आ रहा है जो हमारा ये, भाई क्या हो गया मैसेज क्यों आ रहा है, ये काफ़ी ज़्यादा मिनिमल है आईफोन टेन आर, तो ये भी काफ़ी तगड़ा लग रहा है। वैसे दोनों अपनी अपनी जगह है। तो यार जैसे मैं बता रहा था, जो एड से जिससे मैंने लिया है वो ये वाला प्राइस था, बंदे ने डाला था forty three thousand five hundred, इसमें बता रहा था ना आप लोगों को, स्क्रीनशॉट ले लिया था। और ये कुछ फोटोज डाल रखी थी उस बंदे ने फ़ोन की, और जैसे देख सकते हो फ़ोन दिखने में मेरे को काफ़ी ज़्यादा सही लग रहा था। एक फोटो और डाल रखी थी इसने, तो मेरे को पता चल गया था फ़ोन के बारे में क्या है। और ओवरऑल ये सब डिस्कशन में लिख रखा था, स्टिल अंडर वारंटी जैसे मैं बता रहा था आप लोगों को, माइनस स्क्रैचेस और iPhone for sale at affordable price. तो मैंने सोचा इस फोन को एक बार ट्राई करना तो बनता है। सो यार वैसे iphone लेना ना बहुत ही ज़्यादा पेचीदा सा है, क्योंकि OLX के ऊपर या कहीं से भी अगर आप लोग iphone लेते हो ना तो ना सिस्टम बड़ा अजीब रहता है, क्योंकि बहुत ज़्यादा iphone की ना ब्लैक मार्केटिंग होती है और पार्ट्स का हेराफेरी बहुत ज़्यादा है भाई iphone की मार्केट के अंदर। तो कभी भी अगर आप लोग iphone 11 या iphone कोई सा भी ले रहे हो, है ना, हमेशा ये जो मैंने आपको पॉइंट्स बताए थे ना चार पांच, ये हमेशा ध्यान रखना, और इनको अगर फॉलो करोगे तो आपको एक अच्छा फोन मिल सकता है OLX या कहीं पर। देखो ये मत सोचना कि भाई आपको हमेशा ही अच्छा फ़ोन मिलेगा और ये मत सोचना कि आपको हमेशा ही गलत फ़ोन मिलेगा। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि भाई किस तरीके से फ़ोन लेते हो। अच्छा, जब मैं फ़ोन लेने जाता हूँ, कोई भी कैसा भी हो, कोई आसपास का बंदा भी हो, भाई मैं कम से कम दो तीन बंदे अपने साथ लेके जाता हूँ, अपने पापा को अपने भाई को साथ में चिपका के लेके चलो कि भाई नहीं हमें फ़ोन लेने जाना है, वैसे घर वाले चल देंगे। तो ये चीज़ है। बाकी यार देखो, मैंने इन दोनों फ़ोनों को भी काफ़ी अच्छे से टेस्ट कर रहा हूँ और मैं इनको अच्छे से चेक करना चाह रहा हूँ। और मैं यार अपनी ये वाली जो सीरीज़ है ना, इसको थोड़ा और अच्छा बनाना चाहता हूँ। तो मैं क्या कर रहा हूँ कि मैं ना थोड़ा व्लॉग स्टाइल कोशिश कर रहा था, इस बार मैंने सोचा था करूँगा, बट यार क्या करूँ यार, रह गया <laughs> थोड़ा करना। बट मैं चाह रहा हूँ कि यार इस सीरीज़ को ना और अच्छे से कर बनाएं, और जब हम परचेज सेल कर रहे हो तो उस बंदे के साथ वीडियो बनाएं, मतलब ऐसे शक्ल तो नहीं दिखा सकते, ऑब्वियस सी बात है, बंदा बोलेगा भाई क्या कर रहा तो एकदम से, बट हाँ ऐसे चुपके से वीडियो बना लेंगे अपन, तो भाई क्रिएटर लोग हैं। <laughs> तो आप लोग डेफिनेटली मुझे बताना कि आप लोग वैसी वीडियो चाहते हो या नहीं चाहते, थोड़ा और इसको इंप्रूव करेंगे। तो अभी दूसरी वीडियो ये वाली सीरीज के अंदर, बट iPhone 11 भी आ गया है, तो इसके बारे में आप लोगों को तगड़ी तगड़ी और वीडियोस मिलने वाली हैं, टेन और इलेवन को कंपेयर करके, और इलेवन के बारे में, और जो भी आपको चाहिए कमेंट सेक्शन में को बता दो। अच्छा वैसे मैं अपना आईफोन टेन आर जो है ये वाला ये बेच रहा हूँ, तो अगर आप लोगों को किसी को चाहिए तो यार मेरे को इंस्टाग्राम पे डीएम कर देना, डिस्क्रिप्शन में लिंक डाला हुआ है, ताकि सारा ऐसे मस्त से आपको किसी के पास मिल जाए, मजा आ जाएगा। तो बस यार आज की वीडियो के अंदर इतना ही। iPhone 11 कल भी बहुत तगड़ी वीडियो आने वाली है टेन आर के ऊपर, तो उसके लिए वेट करना, और मिलता हूँ कल वाले वीडियो के अंदर। गाइस बाय बाय।